सुप्रभात प्यारे बच्चों। हमारा जो Hindi क्लास में आपका चैप्टर चल रहा था, वो चल रहा था पार्ट नंबर चौदह, मुफ़्त ही मुफ़्त। इसमें मैंने आ, हमारी लाइव क्लासेस में इसकी रीडिंग और एक्सप्लेनेशन हो चुका है और उसके बाद आपको वर्चुअल क्लास में एन के ऊपर कुछ काम सेंड किया गया था, जो कि थे शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर। तो होपफुली आपने वो दोनों कर लिए होंगे। आज हम उसी चैप्टर की एक्सरसाइज को आगे बढ़ाते हुए आज करने जा रहे हैं सही गलत। सही गलत यानी कि ट्रू फॉल्स और उसी के साथ हम करेंगे रिक्त स्थान और साथ ही साथ हम इसमें एक और एक्सरसाइज करेंगे जो है किसने किससे कहा। यानी कुछ डायलॉग्स आपको पाठ के बीच में से कुछ डायलॉग्स आपको बताए जाएँगे और आपको सिर्फ़ ये बताना होगा कि ये डायलॉग किसने और किससे कहा था। ठीक है? तो चलिए चलते हैं पहली एक्सरसाइज की तरफ़ जो कि है हमारी सही गलत और उसमें पहला हमारा सेंटेंस है, भीखू भाई का आम खाने का मन हुआ। भीखू भाई जो थे, जिनकी हमने स्टोरी पढ़ी थी, उन भीखू भाई का मन आम खाने का हो रहा था। क्या ये सही है या गलत? ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि भीखू भाई का मन आम खाने का नहीं, भीखू भाई का मन नारियल खाने का हो रहा था, वो भी कस के। ठीक? तो ये गलत है। दूसरा है, भीखू भाई स्वभाव में बहुत कंजूस व्यक्ति थे। भीखू भाई जो थे वो कंजूस थे। तो आ, क्या वो कंजूस थे? आपको स्टोरी पढ़ के क्या लगा कि वो कंजूस थे? भीखू भाई बिल्कुल सही बात है, भीखू भाई कंजूस थे क्योंकि उन्होंने दो रुपए में नारियल कम नहीं लिया और आ, कुछ पैसे बचाने के लिए वो इतनी दूर तक चलते चले गए। अगला सेंटेंस है, भीखू भाई ने एक रुपये में नारियल खरीद लिया था। क्या भीखू भाई ने एक रुपये में वो सेटिस्फाई हो गए तो उन्होंने नारियल ले लिया था? नहीं, ये बात बिल्कुल गलत है। भीखू भाई ने वो नारियल एक रुपए में भी नहीं लिया था, पचास पैसे में भी नहीं लिया था और पच्चीस पैसे में भी नहीं लिया था। वो चाह रहे थे कि उन्हें वो नारियल मुफ़्त में ही मिल जाए। अगला हमारा सेंटेंस है, भीखू भाई बरगद के पेड़ के नीचे बैठकर सोचने लगे। जब बाज़ार जाने से पहले जब उनकी जो पत्नी थी लाभू बेन, उन्होंने कहा कि खाना है तो बाज़ार जाना पड़ेगा, तो बाज़ार जाने से पहले वो सोच में पड़ गए थे और सोचने के लिए वो कहाँ गए थे? बरगद के पेड़ के नीचे बैठकर सोच रहे थे कि मैं जाऊँ या ना जाऊँ, क्योंकि उन्हें वहाँ पर पैसे खर्च करने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट आता है, अंत में उन्हें माली ने दो नारियल तोड़ कर दिए। क्या ये सही है गलत है? नहीं, माली ने उन्हें मना कर दिया था कि मैं तोड़ने के तो पच्चीस पैसे लगेंगे, अगर आपको मुफ़्त में चाहिए तो आप खुद तोड़ लो।
अगला है, ऊँट वाले नारियल पकड़े रहने पर उन्हें सौ रुपए देने को कहा। ऊँट वाले ने नारियल पकड़े रहने पर जब वो सब लटक गए थे पेड़ के ऊपर तो ऊँट वाले ने फिर उन्हें ऑफ़र किया था कि भाई तुम नारियल अगर पकड़े रखोगे, छोड़ोगे नहीं, हमें गिरने से बचा लोगे तो मैं तुम्हें सौ रुपये दूँगा। क्या ऊँट वाले ने सौ रुपये देने के लिए कहा था? नहीं, ये सौ रुपये देने के लिए घोड़े वाले ने कहा था, ऊँट वाले ने दो सौ रुपये देने के लिए कहा था, तो ये गलत है। ठीक, अगले आते हैं रिक्त स्थान। रिक्त स्थान मंडी में डैश फैला हुआ था। क्या फैला हुआ था? कोलाहल। कोलाहल यानी कि शोर। सागर के किनारे एक नाव वाला बैठा था। नाव वाला नारियल लेकर बैठा हुआ था नाव में। घर में तो एक भी डैश नहीं था। क्या नहीं था? नारियल, क्योंकि ये स्टोरी ही नारियल के ऊपर है, तो भीखू भाई के घर में एक भी नारियल नहीं था, इसी वजह से वो बाजार में गए थे। अगला सेंटेंस है, ऊँट वाला ऊँट की पीठ से डैश गया, फिसल गया, क्योंकि वो ऊँट जो है वो घास खाने के लिए आगे झुक गया था, तो इस वजह से वो जो ऊँट वाला था वो उसकी पीठ से फिसल गया। अगला चलते हैं, अगली एक्सरसाइज है किसने किससे कहा। इसमें आपको बताना है कि कुछ डायलॉग्स आपको गिवन है। खाना है तो जाना है, ये बात किसने बोली थी? ये बात बोली थी लाभू बेन ने, लाभू बेन ने भीखू भाई से, ठीक है, जो उनकी पत्नी थी लाभू बेन, उस उन्होंने भीखू भाई से बोली थी। नेक्स्ट है, अच्छा मैं बाजार तक हो आता हूँ। ये जब वो अपने आप को उन्होंने तैयार कर लिया था, एग्री कर लिया था कि चलो अब तो जाना ही पड़ेगा, तो ये बात भीखू भाई ने लाभू बेन से बोली थी, अपनी पत्नी से। अगला है, दो रुपये सही दाम ले लो या छोड़ दो। दो रुपये दाम नारियल के किसने बताए थे? बाजार वाले ने, जो बाजार में नारियल वाला था उसने। तो इसमें नारियल वाले काफ़ी सारे हैं, कहीं जहाँ पर भी वो गए सब जगह नारियल वाला लिखा था, इसलिए मैंने यहाँ पर बाजार वाला मेंशन किया है ताकि पता रहे कि ये नारियल वाला कौन सा वाला है। बाजार वाले ने भीखू भाई से कहा। अगला है, नीचे रख दो, मेरे साथ कोई सौदा वौदा नहीं चलेगा। ये नाव वाले ने भीखू भाई से कहा जब वो उठा के चल दिए थे कि मुझे तो ये पचास पैसे में दे दो, और वो एकदम उठा के चल दिए थे, तब नाव वाले ने उनसे वापस नीचे रखवा दिया था। अगला है, एक नारियल मुफ्त में ही दे दो। ये बात भीखू भाई ने माली से कही थी लास्ट में कि मैंने इतनी मेहनत कर दी है तो अब ये मुझे मुफ्त में ही दे दो, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज आपको आ, सारी अपनी नोटबुक में करनी है नीटली, और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी फिनिश होता है, साथ ही साथ हमारा रिमझिम का सिलेबस भी ख़त्म होता है इसी चैप्टर के साथ। तो आप ये पूरी एक्सरसाइज कर लेंगे अपनी नोटबुक में, और फिर नेक्स्ट पीरियड से जब जब भी हमारा नेक्स्ट Hindi का होगा तो हम अपनी व्याकरण स्टार्ट कर देंगे। जब तक के लिए take care, bye bye, thank you.